मौत के मुँर में दरवाजे पर खड़े मरीज को अगर इलाज की जगह सपताल में मारटीट की जाए तो डॉक्टरी पेसे पर सवार उतना लाजनी है मामला कुशी नगर के पड्रोना कोत्वाली छेतर के पड्रोना अगर इस तेत नवजीवन हॉस्पिटल का है जहां पड्रोना अगर के ये श्रीप्रकास दूबे नाम के वैशाई को अचानक सीने में दर्द उठा है आनक फानन में परीजन नजदी की हॉस्पिटल नवजीवन में ले जाते हैं और एमर्जनसी फीस जमा करने के बाद भी जब समय रहते हैं मरीज को इलाज नहीं मिलता है तो मरीज के परीजन डॉक्टर को तुरंट बुराने की बाद खहते हैं परश्री प्रकास दूबे जो जीने के समराथ लोगों में एक गिने जाते हैं और एक बार मौत के मुल से वापिस आ चुके हैं जिने पहले भी हार्ट अटक आ चुका जिसके चल्टे स्टन्ट भी पड़ा हुआ है अचाणक उठे सीने में दर्द से परिशान मरीज को अगर समय रहते ड्टर Division को अरग गिरीजों को और मरीज की तीमारदारों के बीच कहा सुनी के बाद छनक कराम और पिट हो गई यह पूरा वाग के वाग हैं सीसी टी वी कैपरे में क्या्टना Venk दौक्टर द्वारा पुलिस को सूचना देते हुए बताया गया कि तीमारदारों द्वारा हॉस्पिटल के अंदर असलहां लेकर लहराते हुए डराया धमकाया गया है। इसे हमारे कर्मचारियों में भैव्याफ्त हो गया। वहीं मरीश के परिजनों ने बताया कि बार बार आगरा के बार भी हास्पिटल के कर्मचारी डॉक्टर से नहीं मिलने दे रहे थे और जब इसका विरोध कर हम लोग डॉक्टर से मिलने का प्रयास किये तो कर्मचारी मार्ट पेट पर उतारू हो गए। हाला कि सेसें टीवी फोटेर्स में कहा सोनी के दौरा एक व्रक्ति के हाथ में प्रिस्टल दिख रहा है। कहीं न कहीं पुलस हमारे साथ चाती कर रही है। फिलहाल मामले का पुलस जाच कर uczचित करवाही की बात कह रही है। लेकिन एक हार्ट के मरीज का इलास्प ना करना, फिर मार्पीट करना, फिर उसके बार मरीज के ही तिमारदारों को जेल गेजना, कहीं न कहीं प्राविट हास्पडल में चल रहे डॉक्री पेसे को अपने पेसे से उल्टा काम करती हैं, जैसे कुशी नगर में देखने को मिला माना जाता है कि एक डॉक्र के पास किसी की जन बचाने या उसे बहतर जिंदगी देने का हुनल होता है, ऐसे में इस तरह की घटना का सामने आना एक चिंता का विशे है में संदीर जी दिखाने चला गया, तो जैसे ही मैं उनके ऑफिस में गया तो मैंने जाते ही काउंटर पे उनके कंपाउंटर से रिक्वेस्ट किया, भहिया मुझको हर्ट में चेस्ट में हो रहा है और मुझको हर्ट अटक की समभावना लग रही है, प्लीज एक बार हमको में बढ़ता जा रहा है, अगर बाइद वे कुछ हो गया तो अभी अटक हो जाएगा, मैं जिन्दा नहीं बश्पाउंगेगा, मैं फिर दुबारा गया जब मेरे से रहा नहीं गया, मेरा सरीर कहा प रहा था, तो मैं दुबारा जब मैं गया तो उसके वासे कंपाउंटर कि आपके बाप का नो कर थोड़े हूं, मैं कि जब आप कहिए तो मैं दिखवा दूगा आपको, बहुत लोग बैठे हुए है, जाए भागी बाद, जाए तो जब इस तरह से उसने कहा, तो हमें कहा कि इस तरह कि बात क्यों कर रहा है हो तुम, तो उसने कुछ और भी काफी कि आप सब का प्रयोंग किया, जिसे कि हमारे साथ एक दो लोग थे हमारे परिवार का लोग ते हमारे जान की चिंता थी, जिनको यह लग रहा था कि अब मर जाएंगे कि तम मर जाएंगे, उन्हों के बीच में और कंपाॉंडर और ऑर डाक्टर के यह स्टाफ थे, उसके ब अंदर घुसते तरव मैंने अपने बेटे को पिछ्टल दे दिया तो पिस्टल ऊपर इसे रखा हुआ-ठाव था, तो उसको को फिश्टल रखने के आदत नहीं है तो उसने धीरे से मतलब प्राविद रुप्यों किया हो असला है कि एक डॉक्टर के होस्पिटल में मरीज के रूप में अपने को दिखाने के लिए कुछ लोग गये थे उनके साथ कुछ और प्रेक्टी थे वहां रेसेप्शन पर बैठे हुए आद्मी से कुछ बात ब्याद हुआ तो वीडियो में दिखाई पढ़ रहा है वीडियो क्लिप में कि ये लोग भूस करके रेसेप्शन पर बैठे हुए लोगों से हाथा पाई करते हुए उनको सपर्ट कोड़ माने देगा हुए मार्पीट में जवसा बहां को आते हैं और जगड़े को तुन्दाने का प्रयास करते हैं और पि जवगाता है ज्मकाने की लिए इस समन में उकदमात आने पर चल יए गया है ज्यों लोग इसमें नामी है उनको और इसकी अई लेकर जगे आ रही है और दिखाए रहा है किसके नाम लाइसेंस है और कैसे किसके पास पहुचाए उसमन में लग सकाया रही है